आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं August और September IELTS exam reading level की। कैसा लेवल रह सकता है? Most of the time prediction बनाई जाती है लास्ट एग्जाम्स को देखते हुए, तो आज की वीडियो भी उसी अकॉर्डिंग है, आपको प्रूफ के साथ इन्फॉर्मेशन दी जाएगी जो भी दी जाएगी, because इस चैनल पे जो भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है प्रूफ के साथ की जाती है। सो, जो भी बच्चे twenty first of August, twenty eighth of August, fourth of September, eleventh of September को अपना एग्जाम बुक कर चुके हैं, अपना एग्जाम कंडक्ट करने जा रहे हैं, इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक कंप्लीट जरूर से वॉच कर लेना।
बात करते हैं twelfth of August IELTS exam की।
Let's get started.
ट्वेल्थ ऑफ August में कैम्ब्रिज इलेवन टेस्ट नंबर फोर देखा गया, ठीक है, जिसका पैसेज फर्स्ट आया, पैसेज का नेम था रिसर्च यूजिंग ट्विंस। आप जाके चेक कर सकते हो, जो हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपलोड की जा चुकी है रीडिंग, आप वहाँ पे जाके भी चेक कर सकते हो। ऑलमोस्ट मेरी हर एक प्रेडिक्शन वीडियो में आपको यही चीज़ रेकमेंड की जाती है कि या तो आप कैम्ब्रिज नाइन से लेके सिक्सटीन तक जितने भी टेस्ट हैं उनसे प्रैक्टिस करो, because वो एग्ज़ाम लेवल है, और या फिर आपको बोला जाता है कि मक्खड़ वॉल्यूम वन और टू में से प्रैक्टिस करो, because अभी जो लास्ट कुछ टाइम से मक्खड़ वॉल्यूम वन और टू में से ही ज़्यादातर रीडिंग पैसेज आ रहे हैं। मैं आपको प्रूफ के साथ बताऊंगी। ट्वेल्थ ऑफ August की अगर हम बात करें, जहाँ पे Makkar volume two passage number twenty seven देखा गया, ठीक है, टेस्ट ट्वेंटी सेवन आप जाके चेक कर लेना। पैसेज नेम की अगर हम बात करें, नेचुरल पेस्टिसाइड इन इंडिया, जे वाली रीडिंग है, टेलीग्राम चैनल पे अपलोड की जा चुकी है, आप जाके चेक कर लेना, because मेरे कहने पे इजी नहीं होने वाली, मेरे कहने पे मॉडरेट नहीं होने वाली। वही सेम रीडिंग कई बच्चों को ईजी लगी, कई बच्चों को डिफिकल्ट लगेगी, ये डिपेंड करता है स्टूडेंट पे वो कितना प्रिपेयर है। That's why आप खुद ब खुद जाके चेक कर लेना। अगर हम इसके अलावा बात करें, लास्ट कुछ एग्जाम्स ऐसे हैं जिसमें मक्खड़ वॉल्यूम वन और टू में से ही ज़्यादातर रीडिंग आ रही है। हालांकि ये सभी टेस्टर्स आपको ऑनलाइन वेबसाइट्स जैसे कि IELTS online testers plus IELTS fever पे भी मिल जाएंगे, बट वहाँ से पीडीएफ लेना बच्चों के लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट होता है। That's why बच्चे बुक से प्रैक्टिस करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। सो, मैं आपको रेकमेंड करूंगी, अगर आपका टेस्ट August या फिर September मंथ में मक्खड़ वॉल्यूम वन और टू प्लस कैम्ब्रिज के जितने टेस्ट मैंने आपको बताए हैं उनसे अच्छे से प्रैक्टिस करो। हो सकता है कि आपको इन्हीं में से कोई ना कोई पैसेज आ जाए। ऐसा नहीं होता कि एग्जैक्ट सारी की सारी रीडिंग ही आपको आ जाएगी, नो, उनमें से एक पैसेज पिक किया जाता है, एक कहीं से लिया जाता है, एक कहीं से लिया जाता है, फिर जाके आपकी कंप्लीट रीडिंग बनाई जाती है। अगर हम बात करें राइटिंग की, राइटिंग भी लास्ट कुछ टाइम से मक्खड़ की जो बुक है उसी में से ही आ रही है। That's why आप उन्हीं बुक्स से ज़्यादा प्रैक्टिस किया। स्टूडेंट्स, पहले क्या सीन था कि स्पीकिंग क्यू कार्ड के लिए आपको पीडीएफ प्रोवाइड किया जाता था मक्खड़ के द्वारा, ठीक है। 99% स्टूडेंट से उसी बुक में से क्यू कार्ड पूछा जाता था, हालांकि उसे गैस वर्क का नाम दिया जाता है, बट फिर भी 99% उसी बुक में से जो क्यू कार्ड है आपको पूछा जाता था। अभी चांसेस है कि रीडिंग भी आपको उसी बुक में से आएगा, राइटिंग टास्क वन और टास्क टू भी आपको उन्हीं बुक्स में से ही पूछे जाया करेंगे। This is all about this video. Video अच्छी लगे लाइक शेयर comment करके जरूर बताना। Thanks for watching.